नमस्ते बारकू आजे आपने द्रित्य सत्रमा चेप्तर त्रोन चालू करी रही हैं छे जिन्नू नाम छे सच्चा हीरा अने प्रकार छे कहानी प्रश्टुट कहानी में व्यक्ति के ग्नान के साथ साथ उसके कर्म को भी महत्व दिया गया है अच्छा ग्नान अच्छी बात है लेकिन वह आचरन में नहीं है तो निर्थक है इस बात को रोचक तरिके से प्रश्टुट किया गया है शु खहू छे के नीचे आपली कहानी मां सु बत्ता वियु छे के ग्णान, बद्धा पचसे ग्णान खूब भनेलो होई, कोई नीपासे काईक नौन शिख्वान, काईक नौन अंदर कला होई, कोई नामा ए बद्धूते छे, पण इने साथे साथे एनामा सारा गुण पन होवा जरूरी छे बरबर जो एना में सारा गुण नहोई तो बद्दु ग्नान केवँ छे नकामू छे औने आज बात सम्झवा माते आ काहानी खुब चसरश्रीते आपी छे तो खुब दियान थी बारको काहानी सामबर जो औने याद राक्जो तमें कहानी द्यान पुर्वक सांबर सो तो तमने तरतत सवाला जवाग आवडी जसे सुर्य अश्ट हो रहा था पक्सी चहा चहाते हुए अपने अपने नीड के और जा रहे थे सुर्य अश्ट हो रहा था इतले के सुर्य आठमी रहे हो हतो आत्मी जय एतले कायो समय हो इस सांजनो समय एतले कि सुर्या आत्मी रही हो तो पक्षियो चह चहाते चह चहाते एतले कि पक्षियो का बोलना पक्षियो जे कलरव करे छे तेल नीड की और नीड एतले कि मारो एनो गोशलो बरबर तो सुर्या आत्मी रही हो तो अने पक्षियों कलरव करता करता उताना मारा तरफ जय रहिया हता गाउं की कुछ श्ट्रिया पानी लेने के लिए गड़े लेकर कुवे की और चल पड़े गाउंनी कितली श्ट्रियों पानी भरवामा ते गड़ा लेने कुवा तरफ चालती हते पाणी बर कर कुछ श्ट्रिया तो अपने घरों को लोट गई परन्तु उन में से चार कुवे की पक्की जगट पर बैट कर आपस में इधर उधर की बाते करने लगे शु कहीं हुचे के पाणी बरी ने केतलीक श्ट्रियो पोताना घरे जती रहे लोट गई एतले के जवा लागी ने जती पंड रहे हते परन्तु एमा थी चार श्ट्रियो हती ते कुवा नी जगट जगट एतले सु कुवा का चबुत्रा कुवा नी आजू बाजू चे पत्थर नो बनावेलो है गोर जेनी उपर वधा बैसे तम्हें जोई सको छो चित्रामा बत्ता व्यू छे अहीं देखाई छे जे कुवा नी आजू बाजू गोर पत्थर नी पारी बनावेली छे तेने सु केवाई जगट तो के एनी उपर बैसे ने सु करती ती अहिया तियानी वातो करती हती बाद चित करते करते बाद बेतो तक जहा पहुँची अवे इलोका वात करता करता वात क्या गई इलोकाना छोक्राओ पर गई पोट-पोटाना छोक्राओनी वातो पछी करवा लागे छे उन मेसे एक ही उम्र सबसे बड़ी लग रही थी अने एमाथी एक श्ट्रीनी उम्मर बद्धा करता वधारे लागी रही रही आती अने जे ओभी ओभी पानी बर है चे ति स्ट्रीनी उम्मर केवी लागे छे ? वहां कहने लगी बगवान शबको मेरे जिसा बेता दे शुआ कहा है छे? जेने उमर वधार रहती? ते कहा है छे? के बगवान मारो छोकरो जेवो छेने, ते ओ बगवान बद्धाने छोकरो आपे मेरा बेता लाखों में एक है अने कहें छे के मारो छोक्रों लाखों मां एक छे केम तुके उसका कंथ बहुत मदूर है एनो अवाज खुब मदूर छे वहां बहुत अच्छा गाता है ते खुबत सरस गाई छे तेवों केहवा लागी उसके गीत को सुनकर कोयल और मेना भी चुप हो जाती है कि तेनो अवाज एतलो मदूर छे कि तेना गीत सामरीने कोयल अने मेना पन चुप थाई जाई छे बरबर एटले खाली एना मदूर कंथने लिद्धी एनी मासू कहे छे कि ए लाखों मा एक छे लाखों मा एक एपन पाछो एक मुहावरो छे के बद्ध करता अलगवी शिष्ट हो ना लोक बड़े चावसे उसके गीत सुनते है चाव एतले के प्रेम लोको खुबज प्रेम थी तेना गीतो सामरे छे उसकी बाद सुनकर दुश्रे श्री का मन हुवा कि वह भी अपने बेते की प्रशंचा करे पहली श्री नी बाद सामरी ने बीजी श्री ने पने उठयू के हुपन मारा छोक्रानी प्रशंचा करू तारिफ करू उसने पहली श्री शे कहा मेरे बेते की बराबरी कोई नहीं कर शकता तेने पहली श्री ने कहिँ के मारा छोक्रानी बराबरी कोई करी शकतू नथी केम तो कारण के वहां बहुती शक्तिशाली और बहादूर है ते खुबज शक्तिशारी और बहादूर छे वहां बड़े बड़े बहादूरों को भी पचार देता है ते मोता मोता पैलवानोंने पन हरावी दे छे वहां आधुनी क्यूका बीम है ते आ नवी पेदी नो बीम यहां सब सुन कर तिर्श्री औरत भुला कैसे चूपड़ हैती औने आपदु शामरीने त्रीजी औरत ईड़ेके त्रीजी श्री केवी रिते चूपड़ हैती रही शके तो तमारे अहीं याद राखवानों छे बारगों के पहली श्री ए एना छुक्रा माते सु प्रशन्षा करी बिजी श्री ए एना छुक्रा माते सु प्रशन्षा करी अने तीजी श्री सु कहें छे इना बारग माते तो ए तम्मारे खुबज याद राखू जरूरी छे जो तमने ए यादरे से तो तम्मे आखा पातना सवाल जवाब खुबज सरर्ता थी आपी सक्सो माते विद्यो जो या पची पन तमारे बे वार सान ती थी पातनू अभ्यास करू वांचन करू जे थी तमने खुबज सरस्त रिटे यादरेई जसे हवेत रिजी स्री बोले छे वहां बोलू थी मेरा बेता साक्षा ब्रुःष्पति का अवतार है पची एक कहे छे के मारो छोक्रो शाक्षात एतले के प्रत्यक्ष ब्रुःष्पति एतले के देवो के गुरू ब्रुःष्पति कोन तो के देवो ना गुरू तिके मारो छोक्रो शाक्षात ब्रुःष्पति नो अवतार छे ब्रोस पती एतले के देवो ना जे गुरू छे तेनो उतार छे केम तो वहां जो कुछ परता है एकदम याद कल लेता है एतले के ए जे पन कई बने छे वाचे छे तो एने तरत तज याद रही जाई छे एकक जवारवा चे तो एने तरत याद रही जाई छे ते थी ऐसा लगता है के मानो उसके कंथ में सरस्वती का निवास हो अने एवु लागे छे के एना कंथ मा एना घरामा सरस्वती नो निवास हो ये तीनो औरत की बाते सुनकर चौथी श्री चुपचाप बैथी रहे अवे आ त्रोणनी बातों सामरी ने चौथी श्री चुपचाप बैशी रहे चे कस्तू बोलती नती त्रोने ट्रोन श्री ओ पोत्पताना बारको विशे प्रशन सा करे छे परन्तु चोथे श्री कस्तू बोलती नथी उसने अपने बेते के बारे में कुछ ना कहां ते तेना बारक मा ते कस्तू कहती नथी पहली स्री ने उसे तुक्ते हुए कहा, क्यो वहन, तुम क्यो चुप हो, तुम भी तो अपने बेते के बारे में कुछ बताओ, तुम पन तो तारा छोकरा माते, बोल, बताओ, अमने एवु कहें छे, चौथी स्री ने बड़े ही सज भाव से कहा, चौथी स्री, खुबज सहा, जेतले के सरल, नम्रपुर्वक कहें छे, मैं अपने बेते की क्या प्रशन्षा करू, तुम मारा छोकरा निशू प्रशन्षा करू, वहतो न गंदर्वशा, गायक है, न भीम सा बल्वान, और नहीं ब्रवश्पति सा बुद्धीमान, सुका है छे, कि हुँ मारा छोकरा निशू तारिफ करू, वहतो न गंदर्वशा, एटले के देव लोको के गायक, जे गंदर्वगोन हता, तो जे देव लोको एत्तिना गायक हता, तो के न एक गंदर्वजेओ गायक, एटले के एनो नथी कंत सुरीलो, न बीम सा बल्वान, इटले बीजिश्ट्रिये कहीन हतो, कि मारा छोकरो बल्वान छे, अटले के मारा छोकरो के बीम जेओ ताकटवार पन नथी, शक्तिवान पन नथी, औने न थी ब्रोस पती जेओ बुद्धी मान, एटले के नथी ते बुद्धी मान, तो हूँ एनी शुू प्रसिंशा करू एवु ए चौथी श्री कहे छे, तो बारकों आपने अहीं फरेश्थी जोई जईए, पहली श्री ए एना बारक माते शुप प्रशंशा करी हाती, कि ते लाकों मा एक छे, उसके कंठ में उसका कंठ मदूर है, क्यूंकि वहाँ बहुत अच्छा गाना गाता है, और उसका गाना सुनकर कोयल और मेना भी चुप हो जाती है, ते विजरी ते बिजिश्री एना बारक माते शुप प्रशंशा करे छे, तो के कहे छे, मेरे बेते की बराबरी कोई नहीं कर शकता, क्यूंकि वहाँ बहुती शक्ति साली और बहादूर है, वहाँ बड़े बहादूरों को भी प साक्षात ब्रुहश्पति का अउतार है, क्यूंकि वहाँ जो कुछ पढ़ता है, एकदम उसे याद रह जाता है, और उसके गले में, उसके कंट में सरस्वती का निवास है, वरबर आ था ये त्रॉंश्ट्रे निवात, हवे जोईसूं, कुट समय बाद, जब वे सब सीर पर रक्कर लोटने लगी, तबी किसी गीत का मदूर्श्वर सुनाई पड़ा, हवे इत्रों वाद करी, पुरी थाई, चौतिश्ट्री ने पची कहें छे, चौतिश्ट्री जवाबापे छे, के मारो छोकरो गंदर्वस सा गायाक नहीं है, ना बीम सा बल्वान है, और ब्रवस्पति सा बुद्धी माल, एम बोलीने पची एलोका थोरो समय था, एतले कोड़ पोताना गरा माथा उपरमुकीने गडा, पानी थी जे बड़ेला गरा होई, ते माथा पर गडा एतले के मातला, माथा उपरमुके छे, आने गरे जवान निकरे छे, तेरे रस्तामा तेमने कोई मदूर, गीत गाई रही होई, तेवो अवाज सम्पराई छे, सुनकर पहली स्ट्री बोली, सुनो, मेरा हीरा गा रहा है, अने आ सामरीने पहली स्ट्री बोले छे, कि जो मारो हीरा, हीरा एतले के छोक्रा माते सब्दाव अपरायो छे, कि अच्छा वेता, आम त अच्छा वेता, सारो छोक्रो एम, तो के ए गाई रही होँचे, तुम लोगोंने सुना, उसका कंथ कितना मदूर है, कि तमेलो के सामरू तेनो अवाज केतलो मदूर छे, वह लड़का गीत गाता, गाता हुआ उसकी उसी रास्ते से निकल गया, अने ते छोक्रों गीत गात हो, आननी एज रस्तापरती जाय छे, नो मतले में, कि जीना एनी माता, गरो लही ने, पारी लही ने, जती होई छे त्या थी, अनी माताने जोई छे छे छता, पन, जतो रहे छे। उसने अपनी माकी और कोई ध्यान नहीं दिया, ते तेनी मानी तरफ ध्यान आपतो न थी, इतने में दुष्ट्री श्री का बेता उदर से आता दिखाई दिया। दुष्ट्री श्री उसे देखकर गर्वशे बोले। देखो वहम मेरा लाला बेता आ रहा है। एतली वार्मा बिजिश्ट्री हो एत्तेनों छोकड़ों पन त्याती आवतों देखाई छे। अने ए विजिश्ट्री कहें छे गर्वश थी एतली कि खुबज अभिमान्थी कहें छे कि जो आ मारों लाड़कों छोकड़ों आवी रही हो छे। सक्ती और सामर्थ्य में उसकी बराबरी कौन करशकता है कि तम्में एने जोई सको छो कितलो सक्ती चे कितलो ताकटवारों छे एनामा यहनी कोई बराबरी करी शक्तू नथी। वहां यहां कहां ही रही थी कि उसका बेता भी उसकी और ध्यान दिये बिना ही निकल गया। अने इस ट्री एना छोकड़ारी तारीत करती हती तो छोकड़ों एनी माता तरफ ध्यान आपतो नथी औने त्या थी सिदो निकरी जाए छे। वह कुछ आगे बदी तो एका एक टिश्री श्री का बेता उदर्शे संस्कृत के स्लोक का पात करता हुआ निकला। अने हजु थोरो कज आगर जाए छे। एतले तो तीजी जी श्री हती तेनो छोकरों त्या थी संस्कृत ना जी स्लोक हुआ तेनु वाद्ता वाद्ता एतले के ए बोलता बोलता ते त्या थी निकरे छे। हवे संस्कृत ना स्लोक का एम नेम बोलाई जाए छे। नए तमे वधा भणो जोने संस्कृत के तलो अगरू है छे। तो कि एने पाचु फक्ता बोली नती जतो। शु करे छे। एने सुन्दर रिते गाई ने बोलतो बोलतो जाए छे। एपण के उमधे। एटले एने मा खुष्ठ हाई छे, उसके उच्चारन से ऐसा लग रहा था, माना उसके कंथ में शाक्षात सरस्वती विराजमान है। एटले के एजेरे संस्कृत नू पठन करतो है छे श्लोक नू त्यारे एने सामरी ने एवु लागे छे के एना घरामा सरस्वती विराजमान छे। एट गत्सवर एटले के आनन्दि थोकर खुबज प्रसंथाईने कहे छे, देखो यही है मेरी गोट का हीरा, आने पचिके चे के आच्चे मारो हीरो, हीरो एटले के छोकरो, इसे कोन ब्रोषपती का आउतार नहीं कहेगा, के आने कोन ब्रोषपती न आउतार न कहेशे, ए छोकरो पन तेनी माने तरफ द्यान आपतो न थी, अने सिद्धो जतो रहे छे, वहां अबी थोडी ही दूर गया था कि चोथी स्ट्री का बेता भी अच्चानाक उदर्शे आ निकला, अने पेलो त्रिजी स्ट्री नो छोकरो थोरोक आगर जाई छे, एले चोथी स्ट्री सिद्धो हतो, सादो शरल प्रकृती, सरल प्रकृती एतले के अहीं प्रकृती नो अर्थ छे स्वभाव, प्रकृती नो अर्थ सुछे स्वभाव तेके एनन जोवामा एकदम सिद्धो सादो अने कुबज सारा स्वभाव नो लागतो हतो, उसे देखकर चोथी स्ट्री ने क अहां बहन यहीं मेरा लाल है अने एने जो इने चौठी श्री बोले छे के बहन आज मारो लाल छे अहीं पण लाल नो मतलब सुचे दिकरा बेता प्यारा बेता एम तो जूवा जई तो ए लाल सुचे एक किमती पठर छे बरबर पण अहीं कहाने मा एनो अर्थ सुचे के मारो प्यारो छोक्रो बेता, चोथी श्री उसके बारे में बत्ता ही रही थी कि उसका बेता पास आ पहुचा, अने चोथी श्री जेरे एना विसे बोली रही हती एना छोक्रा विसे, त्यारे ए छोक्रो एनी मा पासे पहुची जाए छे, अपनी मा को देखकर वहां रुग गया और बोला मा लाओ मैं तुम्हारा गड़ा पहचा दु। और तेनी मानी पासे आवीने कहे छे कि मा आगड़ा तुमने आपी दे हुँ गर सुधी पहचारी दो। मना करने पर पि उसने मा के सीर से पानी से भरा गड़ा उत्तार कर अपने सीर पर रखा और गर की ओर चल पड़ा अने इनी माता इने ना पारे छे छत्तापन ए बारक इना माताना सीर एतले के माता परती पानीनो भडेलो गड़ो उतारी ले छे अने पोताना माता उपल मुकीने गर तरफ चालवा लागे छे तीनो औरते बड़े ही आस्चर्य से चोथे श्री के बेते को देखती रही हवे त्रोने श्री ओ खुबज आस्चर्य आस्चर्य एतले सु नवाई एमने खुबज नवाई लागे छे आने ए ए छोकराने जोई रही आती चोथे श्री ना छोकराने जोती रही गई एक रूद महिला जो बहुत देर से इन औरते के पीछे चलती हुई उनकी बाते सुन्द रहे थी पछी आचार जेरे वातों करता हता अने रस्ता माथी गरे पहुतता दती आरे इमनी पाचर एक रूद महिला हती जे आज त्रियोंनी पाचर चाली रही हती अने बद्धी वातों सामभरती हती तमें अहीं चित्रमा जो इसको छो आचार औरत छे जे वातों करती हो जे पाचर तमें जो इसको छो एक रूद महिला देखाई चाने लाकणी पकड़ी ने तो एक इतला समय थी आ ट्रोणे नी वद्धी वातों सामभरती हती चारे महिला नी वद्धी वातों सामभरती हती अने पछी ए व्रूद महिला पास आकर बोली देखती क्या हो यहीं सच्चा ही रहे पछे उग्रुद महिला आवी ने केई छे के तमे ट्रोने ट्रोन आस्चर यथी सुझो छो के आज साच्चो हीरो छे समझाय उभारको तो हाँ पाठमासु केहवा मांगियो छे के कोई नी पासे कितलू पन ग्णान हतू त्रोने-ट्रोन चोकडवो पासे कितलू पन ग्णान हतू परंतु तेने तेनी माता पासे आवी ने एनी मदद करवा उभा हों न्यों उभा पन नयरे हैं गणाने, माता जाय चे, तिने जो तापन नतीम सिधा मातानी बाजुमाथी निकरी जय चे, तियरे चोटि स्रीनों चोक्र, जेनी पासे कोई गुण नहात्ya, परों तिना निन्हात्य, सेवा करे चे, माता पासे उबड रहे चे, जेंनी मदद करे चे, एज साच्चो हीरो कहेवाई एटले एवु न थी के आपने गणान न होँ जोए के आपने भणु न जोए खाली मुम्नी बप्पानी से पन के गणानी साथे साथे आपड़ामा आचरन पन सारा गुण पन होवा जरूरी छे खरूने तो तमारे बद्धाये पन आ वात याद र लखवानी छे अने तीने आपड़ामा न होई तो आपनी अंदर उत्तारवानी जरूर छे बद्धा मुम्मी बप्पाने सामे जवाब आपे छने काम करवानू के एटले मुम्मी नी पर खिजवाई जाओ जो जान अथी करवानों करो छो ने एवु तो आपने एवु नई आपने भनता भनता पन मुम्मि पपने थाय तेतली मदत करवेई जोईए खरूने तो बाराको आ पाथनू वांचन तमारे बेवार करू अने तेना सब्दाध नोटमा लखवाना रहे शे अने सब्दाध नी साथे साथे मुहावरा पन नोटमा लखी जवाना रहे शे अने बाकी ना प्रश्णों छेते हुँ भाग बेमा समझाविज। ठैंक यू। बाकी बाकी यूल